Hello everyone, welcome to Civilstap Teaching Exam and welcome to the session. So as you all know that कि बहुत ही जल्दी आपको HP TGT की वैकेंसी देखने को मिलेगी। आफ्टर द वोटिंग, uh, ये पूरे चांसेस हैं कि आपको जो है वो बहुत जल्द नोटिफिकेशन देखने को मिल सकती है। तो देखो, जब भी आप किसी भी एग्जाम को अप्रोच करते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी रहता है कि उसका syllabus क्या है। तो आज के इस क्लास में हम स्टडी करेंगे that chemistry syllabus for the HP TGT commission. This is for the non medical. Clear? वैसे तो मेडिकल वालों के लिए भी ये सेम ही रहता है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस है नहीं है, लेकिन चलिए आज डिस्कस करेंगे हम HP TGT commission chemistry syllabus किस तरीके का आपका रहने वाला है। अ, अगर मैं बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बात करूँ तो CHEMISTRY के हिसाब से, जैसे कि आपको पता है कि थर्टी क्वेश्चंस जो हैं वो हमें CHEMISTRY सेक्शन से देखने को मिलते हैं, तो मैं इसमें ये कह सकती हूँ कि आपके पास अगर आप प्लस वन और प्लस टू को कंप्लीट तरीके से कर लेते हैं, चाहे आप एन सी ई आर टीज़ ही कर लो, तो, तो वो भी आपका मोर देन इनफ रहता है। न्यूमेरिकल्स जो हैं वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा चार न्यूमेरिकल देखने को मिल सकते हैं। क्लियर है? सो वो आपके डुएबल पार्ट्स रहते हैं, like your molality, molarity, normality के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या फिर हाफ लाइफ पीरियड या फिर ऑर्डर रिएक्शंस के ऊपर पूछे जाते हैं, राइट? सो चलिए फिर डिस्कस करते हैं that what is the chemistry syllabus related to your HP TGT commission. So let's start. उससे पहले एक छोटे से इंफॉर्मेशन आप सभी के लिए, CIVILSTAP Teaching Exam के प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों तरीके की क्लासेस अवेलेबल हैं, जिसमें आपके HP TGT commission के ऑलरेडी बहुत सारे बैच जो हैं वो ऑनगोइंग हैं। इसके अलावा HP PGT commission, D triple S B TGT, ये सारा यहाँ पे अवेलेबल रहेगा। और साथ के साथ आप सिविल स्टेप हिमाचल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि जितना भी स्टडी मटेरियल रहेगा या जो भी आपकी क्लासेस रहेंगी वो आपको यहीं पर प्रोवाइड करवाई जाएंगी, राइट? और इसके अलावा HP TGT से रिलेटेड टाइम टू टाइम नए नए बैचेस आपके अनाउंस होते रहते हैं, तो उनसे रिलेटेड किसी भी तरह की जानकारी लेने के लिए आप हमारे ऑफिशियल नंबर के ऊपर कॉल कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया होगा, आप वहां पर भी जाकर इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं, राइट? और इसी के साथ you have some features in your courses, like you got the personalised mentorship here, live online lecture, study material hard copy and soft copy दोनों में अवेलेबल रहेगा, mock test are there, and then the free current affair magazine and the weekly doubt sessions जो हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। Clear? So this is the basic information that is related to your courses and your batches. Now let's start HP TGT commission chemistry syllabus कि किस तरीके का syllabus जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। ठीक है जी, तो चलिए देखो, सबसे पहले बात तो ये है कि जब भी आप किसी भी एग्जाम को अप्रोच करते हैं तो मैंने क्या कहा था कि सबसे पहले ज़रूरी है कि what is the syllabus of that particular subject. And as you all know that कि अगर मैं CHEMISTRY की बात कर रही हूँ तो यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि 30 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। अब <laughs> अब देखो HP TGT में अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास जो क्वेश्चंस हैं वो आपके पास प्लस वन और प्लस टू से ही लिए जाते हैं, मतलब इलेवेंथ और ट्वेल्थ का syllabus ही आपका रहने वाला है। क्लियर है? इससे बाहर से तो आपके पास कुछ नहीं आएगा, right? So you can say that कि आपको यहाँ पे इन कॉन्सेप्ट्स को बिल्कुल अच्छे से करना है। अभी अगर मैं syllabus डिस्कस करती हूँ तो मैं साथ के साथ आपको बताती जाऊंगी कि किस किस तरीके के टॉपिक्स आपके लिए one of the most important रहने वाले हैं। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले सीक्वेंस वाइज चलेंगे। हमारे पास सबसे पहली CHEMISTRY है, that is your inorganic chemistry. और इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के लिए मैं आपको बोलूँगी that you can follow the NCERTs को आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। अगर मैं फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे जर्नल टर्म्स का पता होना बहुत ज़रूरी है। जर्नल टर्म्स का मतलब हमारे पास क्या है कि कुछ डेफिनेशंस रहती हैं, ठीक है। वैसे तो हम उसको पर्टिकुलर चैप्टर्स में भी पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी कुछ टर्म्स हमारे पास रहती हैं जिनका आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लाइक मान लो पीरियोडिक टेबल में ही आपके पास हाइड्रेशन एनर्जी है, लेटिस एनर्जी है, then you have ionization energy है, या पर्टिकुलर कोई भी टर्म्स हैं, यू कैन से दैट कि डेफिनेशन बेस्ड चीज़ें जो है वो मैं यहाँ पे कहूँगी। नेक्स्ट है आपके पास periodic classification of the elements, जो कि one of the most important topic है। हमेशा यहाँ से जो क्वेश्चन है वो आपके पास पीरियोडिक टेबल के ऊपर, उनके साइंटिस्ट के ऊपर, उनकी पीरियोडिसिटी के ऊपर क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। Next S P D and F block elements, जहां पे सबसे ज्यादा आपके पास इंपॉर्टेंट रहते हैं oxo acid and the allotropes. यहाँ से क्वेश्चन ना आए ऐसा कभी हो नहीं सकता। और कहीं ना कहीं यहाँ पे कुछ पर्टिकुलर रिएक्शंस रहती हैं वो इंपॉर्टेंट है, या फिर आपने बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन देखा होगा कि आपको पर्टिकुलर कोई भी एलिमेंट दिया गया होता है और उसकी एटॉमिसिटी के बारे में वहां पे पूछा गया होता है। So I can say periodic table is the heart and soul of the inorganic chemistry. So this is one of the most important chapter. आप कोई भी एग्जाम देते हैं पीरियोडिक टेबल वहां पे सबसे पहले रहता है और यहाँ पे उतने ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं S P D and F block के। जैसे कि अगर मैं डी ब्लॉक और एफ ब्लॉक की बात करूं तो यहाँ पे मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पे आप paramagnetic, diamagnetic, magnetic moment, Bohr magneton की फॉर्म में म्यू एस और निकालते हैं, ये सब चीजें यहाँ पे क्या रहने वाली हैं, इंपॉर्टेंट है, राइट। इसी के साथ नेक्स्ट है मेटलर्जी, जहां से आपको मैक्सिमम एक क्वेश्चन जो है वो देखने को मिल सकता है। इसी के साथ है structure of atom. So I can say कि structure of atom whole chapter is very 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 important. जैसे कि आई कैन से कि यहाँ से साइंटिस्ट्स के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अभी तो ये थोड़ा बेसिक लेवल हो गया, अगर थोड़े हाई लेवल की बात करूँ तो आपके पास ड्यूल नेचर ऑफ मैटर से क्वेश्चन आ सकता है, फिर आपके पास आइंस्टाइन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट से क्वेश्चन आ सकते हैं, देन न्यूमेरिकल्स जो है वो यहाँ से आ सकते हैं, हंड्स रूल हो गया, आउफबाउ प्रिंसिपल हो गया, पॉलिश एक्सक्लूजन प्रिंसिपल हो गया, और इसके अलावा स्ट्रक्चर ऑफ एटम में ही आपके पास एक और टॉपिक है जिसे आप क्वांटम नंबर्स के नाम से जानते हैं, जहां पे आप स्टार्टिंग में पढ़ते हैं। So this is one of the most important one. And structure of atom से आपको जो है वो न्यूमेरिकल्स चांसेस कम है, लेकिन फिर भी यहाँ से न्यूमेरिकल्स जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं, राइट। नेक्स्ट आपके पास इंपॉर्टेंट है केमिकल बॉन्डिंग। केमिकल बॉन्डिंग में I can say that VSEPR theory is one of the most important one, valence bond theory and the molecular orbital theory. ये तीनों ही चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, चाहे क्वेश्चन स्टेटमेंट वाइज आए चाहे क्वेश्चन ज्यादा आए, but I can say this is also the important one. Coordination chemistry sure रहता है, एक से दो क्वेश्चंस आपको यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY में आपके पास hybridization is very very important, इनकी शेप्स कैसी थी, इनके स्ट्रक्चर्स कैसे थे, this is important. IUPAC naming of the coordinating compounds. And the last one I can say crystal field theory, जहां से आपको बेसिक क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगर मैं HP TGT COMMISSION के एग्जाम लेवल की बात करती हूँ तो as such you can say कि अगर आप अपनी नॉर्मल स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ के भी जाते हैं then you are able to do the questions, right? Uh, so, uh, this is all about the inorganic chemistry, where I have to tell you the most important chapters are what? That is your periodic table, ठीक है, structure of atom, then chemical bonding and then coordination chemistry. ये आपके पास क्या रहेंगे, one of the most important रहेंगे। और इसमें भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके पास रहेगा कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY, राइट। और उसके बाद रहता है केमिकल बॉन्डिंग, क्योंकि ये दो चैप्टर्स ऐसे हैं कि जहां से 110% श्योर है कि क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि शेप्स के ऊपर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, right. So let's move to the next part, that is your physical chemistry. Physical chemistry numericals most important रहते हैं। सबसे पहले न्यूमेरिकल तो आपके पास आता है मोल कॉन्सेप्ट से लेके, जहां पे एटम्स के बारे में पूछा जा सकता है, मॉलिक्यूल्स के बारे में पूछा जा सकता है, कौन सा हैवी है, कौन सा लेस डेंसिएट है, किसमें कितने ज़्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे रहेंगी। हालांकि यहाँ से एम्पेरिकल फॉर्मूला से क्वेश्चन नहीं आता है तो वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मोल कंसेप्ट में जो बाकी की चीज़ें लाइक योर एटम्स को फाइंड आउट करना, मॉलिक्यूल्स को फाइंड आउट करना, पर एटम कितने रहते हैं, वो चीज़ें फाइंड आउट करना यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक न्यूमेरिकल तो यहाँ से भी बनता ही बनता है, तो वो तो आपके पास यहाँ पे आएगा ही आएगा। नेक्स्ट है आपके पास दैट इज, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सॉल्यूशन, तो यहाँ पे आपके पास मोलैरिटी, मोलैलिटी, आपके पास आ गया mole fraction, then you have the normality, you have the formality. इसके बाद आपके पास आ जाते हैं elevation in boiling point, then you have depression in freezing point. उसके बाद आपके पास आ जाता है यहाँ पे वॉन्ट हॉफ फैक्टर।
This is one of the most important chapter from the physical chemistry. तो अगर मैं प्रायोरिटी की बात करूं तो मैं यहाँ पे सॉल्यूशन चैप्टर को नंबर वन प्रायोरिटी पे रखूंगी कि ये चैप्टर का एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे फिर वो क्वेश्चन डायरेक्ट फॉर्म में पूछा जाए, चाहे फिर वो क्वेश्चन आपसे न्यूमेरिकल बेस्ड पूछा जाए, राइट। यहाँ पे जैसे ना आपने देखा होगा कई बार कि आइडियल नॉन आइडियल सॉल्यूशन से क्वेश्चंस आ जाते हैं। Azeotropic mixtures are important, their colligative property, that is one of the most important topic from this chapter. इसके अलावा स्टार्टिंग में कुछ डेफिनेशंस आपके पास रहती हैं। So I can say physical chemistry में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो कौन सा है आपके पास, that is the solution. इसको मैं नंबर वन प्रायोरिटी दूंगी। इसके बाद आपके पास आता है state of matter. State of matter से जनरली आपको एक ही क्वेश्चन देखने को मिलता है जहां पे आपके पास गैशियस लॉ जो है वो इंपॉर्टेंट रहते हैं, चाहे फिर वो आपके पास बॉयल्स लॉ है, चार्ल्स लॉ है, गेलुसेक्स लॉ है, ये सब चीजें वहां पे इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं, राइट। और इसी के साथ नेक्स्ट है केमिकल काइनेटिक्स। अगर सॉल्यूशन के बाद सेकंड प्रायोरिटी मैं किसी को दूंगी तो वो चैप्टर आपके पास रहेगा केमिकल काइनेटिक्स, क्योंकि केमिकल काइनेटिक्स से लेके आपके पास जो ऑर्डर है दैट इज इंपॉर्टेंट। इसके बाद आपके पास हाफ लाइफ पीरियड है, क्वेश्चन आते हैं। Then pseudo order reactions are very very important. इसके बाद one of the most important one that is units, और यहां से न्यूमेरिकल ना आए ऐसा कैसे हो सकता है। So this chapter is your what, numerical based question जो है वो यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे। I hope that these things are clear to all of you. मैं बहुत, क्योंकि अब मुझे इतना एक्सपीरियंस हो गया है HP TGT commission का पढ़ाते पढ़ाते that I can tell you कि हाँ यहाँ से क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से आपको बन सकता है, राइट। सो नेक्स्ट है आपके पास equilibrium. If you want to leave this chapter you can, क्योंकि जरूरी नहीं है यहाँ से क्वेश्चन आएगा, हो सकता है आ जाए, हो सकता है ना आए। बट इक्विलिब्रियम के विद रिस्पेक्ट टू मैं बोलूँ तो ली चैटलियर्स प्रिंसिपल जो है वो यहाँ पे आपके पास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। देन बफर सॉल्यूशन से कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं, बट एज सच मैंने कोई अभी हाई लेवल का क्वेश्चन बफर सॉल्यूशन से तो नहीं देखा है। नेक्स्ट है आपके पास thermodynamics. You can say this is your third priority chapter. Thermo भी आपको जरूर करके जानी है। न्यूमेरिकल आने के चांसेस कम है, लेकिन फिर भी मैं बोलूंगी कि न्यूमेरिकल्स यहाँ से आ सकते हैं। बाकी यहाँ से बेसिक क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एज सच कोई भी हाई लेवल का नहीं पूछा जाएगा, अगर पूछा भी जाता है so you can able to do these questions, क्योंकि आप थर्मोडायनेमिक्स को पढ़ के गए होंगे। सो, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं वो आपको ज्यादा देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, या फिर first law, second law, third law. मैंने मैक्सिमम टाइम अगर थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन देखा है तो वो आपका न्यूमेरिकल कम और स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस जो है वो यहाँ पे ज्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे डेफिनेशंस बहुत ज्यादा हैं, like your intensive property, extensive property, state function, path function, state terms हो गए, वेरिएबल्स हो गए। इसके बाद आपके पास internal energy, first, second, third law of thermodynamics, उनकी डेफिनेशन के ऊपर बहुत ज्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो यहाँ से आपके पूछे जाते हैं, right. So this is all about the thermodynamics. Next है आपके पास surface chemistry. This is not sure कि क्वेश्चन आएगा आएगा कि नहीं आएगा, तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ से भी रहता है। सरफेस CHEMISTRY से मैक्सिमम टाइम्स जो क्वेश्चंस अभी तक आए हैं that is your adsorption, absorption, desorption और सॉर्प्शन के ऊपर आए हैं, या फिर आपके पास फिजियोप्शन और केमियोसॉर्प्शन रह जाता है। और अगर थोड़ा सा उन्होंने लेवल हाई करना है तो वहां पे जो आपके पास फ्रेंडलिक एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म कर्व है वहां पे केसेस से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पास आ सकते हैं। और जो न्यूमेरिकल अगर यहाँ से आता है तो वो भी आपके पास जो है वो एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म से ही आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आप कोलॉइड्स के बारे में पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं वो one of the most important topic है, ठीक है। तो कोलॉइड्स जो हैं वो आपने जरूर करके जाने हैं। इसी के साथ एक छोटा सा टॉपिक रहता है यहाँ पे, that is your gold number, तो ये भी यहाँ पे क्या रहने वाला है, इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ next one is solid state, जो बहुत ही क्यूट सा और सुंदर सा चैप्टर है। मुझे लगता है कि ये सबका फेवरेट चैप्टर रहेगा। यहाँ से भी एक से दो क्वेश्चंस आपके पास बन सकते हैं। अब देखो यहाँ से न्यूमेरिकल आने के चांसेस हैं, क्योंकि आपके पास क्या होता है सॉलिड स्टेट में कि जब आप वहां पे नंबर फॉर्मूला जनरेट करते हैं तो वहां से क्वेश्चन आ सकता है, डेंसिटी से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, या फिर यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात करूँ तो डिफेक्ट्स आपके पास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आएगा, एक डिफेक्ट्स हो गए। उसके बाद जो स्टार्टिंग का आपके पास रहता है जब आप क्रिस्टल लेटिस के बारे में पढ़ते हैं तो वहां से क्वेश्चन आ सकता है। इसके बाद थर्ड टॉपिक यहाँ पे रहता है that is your packing fraction, right. And the last one is electrochemistry. अगर यहाँ से न्यूमेरिकल आया तो वो अच्छा खासा न्यूमेरिकल आपको देखने को मिल सकता है। अदरवाइज इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस जो हैं वो आपके पास you can say Raoult's law से देखने को मिल सकते हैं, नर्नस्ट इक्वेशन से देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जो है वो वेरिएट कर सकता है, कुछ भी क्वेश्चन वहां से वो डाल सकते हैं। मैक्सिमम टाइम तो वैसे गैल्वेनिक सेल, इलेक्ट्रोलिटिक सेल इन्हीं से रिलेटेड पूछा गया है, लेकिन अगर वो लेवल थोड़ा सा हाई भी करते हैं तो यहाँ पे सेल कांस्टेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। वैसे तो बैटरी से रिलेटेड क्वेश्चंस भी बहुत सारे आते हैं, अभी तक गॉल्स लॉ से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं आए हैं, तो हो सकता है कि अगर वो लेवल को इंक्रीज करते हैं तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, right. So these are the syllabus, these are the topics of the physical chemistry, and I can say mole concept is the basic one, क्योंकि अगर वो नहीं करोगे तो आपके पास जो वो न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करूं तो सबसे पहले आपके पास आएगा that is a solution, then you have the chemical kinetics, thermodynamics, and then you can go for the solid state हो गया, सरफेस CHEMISTRY होगी, क्योंकि वहां से चांसेस रहते हैं कि सिर्फ एक एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। लेकिन सॉल्यूशन और केमिकल काइनेटिक्स ऐसे दो चैप्टर हैं जहां से 110% श्योर आपको क्वेश्चंस जो हैं वो देखने को मिलेंगे मिलेंगे, राइट। सो इन चैप्टर्स को, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं जो खुद से भी प्रिपेयर कर रहे हैं, तो इन चैप्टर्स को बिल्कुल नहीं छोड़ना है, ठीक है। फिजिकल CHEMISTRY के लिए मैं एनसीईआरटी रिकमेंड नहीं करूंगी। फिजिकल CHEMISTRY के लिए आप अपनी कोई भी स्टैंडर्ड बुक उठा लो तो उन्हीं में से आपको ये चीजें करनी है, क्योंकि वहां पे प्रैक्टिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Now you have the organic chemistry.
ऑर्गेनिक CHEMISTRY से लेके चलो कि छः से सात क्वेश्चंस जो हैं वो देखने को मिल सकते हैं, जिसमें आईयूपीएसी नेमिंग श्योर रहता है कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। आईयूपीएसी से आप मान के चलो एक क्वेश्चन, ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ पे आपके पास आ जाता है, that is your naming reactions, ठीक है। इसके अलावा हो सकता है कि उन्होंने कोई पर्टिकुलर टर्म दी है और वहां पे आपके पास कोई भी रिएक्शन, यू कैन से कि जैसे आपके पास इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो गया, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन हो गया, फ्री रेडिकल्स हो गए, यहाँ से क्वेश्चंस जो हैं वो आपके पास आ सकते हैं। बट मोस्ट प्रोबेबली मैंने जो क्वेश्चंस देखे हैं वो आईयूपीएसी और नेमिंग रिएक्शंस तो आपके पास one of the most important रहने वाले हैं, right. So let's discuss about this. तो अभी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जस्ट अ मिनट। देखिए सबसे पहले है आपके पास hybridisation of the carbon atom, ठीक है, ये छोटा सा टॉपिक रहता है। नेक्स्ट है IUPAC nomenclature, that is the most important one, first priority दी जाएगी। नेक्स्ट है स्टीरियोकेमिस्ट्री। अभी देखो स्टीरियोकेमिस्ट्री से मैंने अभी तक तो कोई ज्यादा खास क्वेश्चंस यहाँ से नहीं देखे हैं, अगर क्वेश्चंस आए भी हैं तो मतलब वो ठीक है, एक बार अगर आपने उसको स्टार्टिंग फेज में पढ़ा है प्लस वन प्लस टू में तो आप कर सकते हैं, लेकिन वही बात है कि पेपर जब बहुत लंबे समय के बाद होता है तो कहीं ना कहीं पेपर का एक अच्छा खासा लेवल जो है वो आपको देखने को मिलता है। So you can guess from here कि स्टीरियोकेमिस्ट्री से अगर इस बार क्वेश्चन आता है तो एक अच्छा खासा क्वेश्चन जो है वो यहाँ से जनरेट आपका हो सकता है, जहाँ पे isomerism is one of the most important one, optical activity and chirality is the most important. Next है इलेक्ट्रोफाइल्स और न्यूक्लियोफाइल्स हैं, जहां पे अगर क्वेश्चन आता है तो आई कैन से कि जनरल ऑर्गेनिक CHEMISTRY से क्वेश्चन आएगा, like your electronic effects, conjugation, hyper conjugation, inductive effect, acidic strength, basic strength. और मैं कह देती हूँ कि यहाँ पे ये जो टॉपिक है ना जहाँ पे आप एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ के बारे में बताते हैं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनिक CHEMISTRY में। अगर आईयूपीएसी नेमिंग और नेमिंग रिएक्शंस के बाद मैं किसी को प्रायोरिटी दूंगी तो वो आपके पास यही रहेंगे, क्योंकि ट्रेंड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। आपसे हमेशा ये चीज पूछी जाएगी कि इंक्रीजिंग ऑर्डर और डिक्रीजिंग ऑर्डर के बारे में आपको बताना है, राइट। इसी के साथ बाद में है रिएक्शन इंटरमीडिएट्स। यहाँ पे ना आजकल क्या हो रहा है कि वो आपसे ना रिएक्शन ही पूछते हैं, यहाँ से क्वेश्चन जो है वो स्टेटमेंट वाइज अराइज कर देते हैं, तीन ऑप्शन स्टेटमेंट्स में होते हैं और आपको उनके बाद जो है वो ट्रू और फॉल्स मतलब बताना होता है कि कितनी सही है या कितनी गलत है। सो आई कैन से कि यहाँ पे वो ट्रिकी पार्ट प्ले करते हैं, रिएक्शन ना पूछ के, मैकेनिज्म ना पूछ के वो कुछ स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चंस बना देंगे, और that is why I can say कि reaction intermediates are very very important. तो यहाँ पे कार्बोकेटाइन, कार्बोनाइन, फ्री रेडिकल, जिसमें free radical is one of the most important one, और उसके बाद आपके पास आ जाते हैं carbenes and the nitrenes, right. Next है आपके पास रिएक्शन मैकेनिज्म, जिसमें आप एस एन वन और एस एन टू के बारे में पढ़ते हैं। तो इन शॉर्ट ये जो भी स्लाइड में लिखा गया है this is what plus one में जो आप जनरल ऑर्गेनिक CHEMISTRY पढ़ते हैं ये सारी वो ही चीज है। तो आपको जो है फिर ये टॉपिक्स तो डेफिनेटली श्योर है कि करके जाने हैं, राइट। मतलब कि, अ, देखो जनरल ऑर्गेनिक CHEMISTRY को जनरली क्या होता है, कि अगर मैं सिर्फ प्लस वन लेवल की बात कर रही हूँ, ठीक है, कि अगर मुझे उतना ही करवाना है तो आपको जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैप्टर को करने के लिए तीन घंटे चाहिए चाहिए हैं, ठीक है। तो जहाँ पे आप हाइब्रिडाइजेशन भी पढ़ लेंगे, आईयूपीएसी भी पढ़ लेंगे, जो भी आपके पास इंटरमीडिएट्स हैं उनकी जनरल प्रॉपर्टीज़ को आप स्टडी कर लेंगे। तो ये सब चीज़ें जो है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेंगी, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन जो है वो यहाँ से कंप्लीट द रिएक्शन की फॉर्म में भी आ जाता है, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Now you have the next chapter that is the chemistry of hydrocarbons के बारे में मैं बात करूंगी, जहां पे आपके पास alkane, alkene, alkyne and aromatic hydrocarbon से रिलेटेड टॉपिक जो है वो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ से क्वेश्चन रिएक्शन वाइज भी आ सकता है, स्टेटमेंट वाइज भी आ सकता है, ठीक है, it all depends upon the examiner. Next है आपके पास that is your oxygen containing compounds, जहां पे आपके पास एल्डिहाइड्स हैं, कीटोन्स हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड है, अल्कोहल है, फिनोल है और ईथर है। ये आपने अपनी क्लास ट्वेल्थ में इस चैप्टर को किया है और मैं ये कहूंगी ऑर्गेनिक CHEMISTRY में this is one of the most important, मतलब आईयूपीएसी नेमिंग हो गया, आईयूपीएसी नेमिंग के बाद नेमिंग रिएक्शंस तो रहेंगी रहेंगी भाई, वो तो आप हर चैप्टर में पढ़ोगे ही पढ़ोगे। Naming reactions are very important. और उसके बाद I can say you have aldehydes, then you have the ketones, you have the carboxylic acid. ये चैप्टर जो है वो उसके बाद इंपॉर्टेंट रहता है और साथ में alcohols, phenols and ethers. Next है नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड एमीन्स, जहां से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन से अभी तक भी you can say कि एक ही क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिला है, बट इनकी श्योरिटी नहीं रहती है, क्वेश्चन हो सकता है आ जाए, क्वेश्चन हो सकता है ना आए। नेक्स्ट है naming reaction, I can say this is one of the most important one. And next है आपके पास पॉलीमर, जहां से श्योर रहता है कि एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। इसी के साथ you can say कि आपके पास एक और टॉपिक रहता है that is your environmental chemistry, तो डुएबल पार्ट है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बनेगा और इस पार्ट में आपको फोकस करना होता है किनके ऊपर, जो आपके पास प्राइमरी और सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स हैं इनके ऊपर करना होता है, या फिर I can say कि यहाँ से अगर क्वेश्चन आता है तो वो आपके पास फोटोकेमिकल स्मोक या क्लासिकल स्मोक से आपके पास आ सकता है। नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है that is your acid rain is very very important, global warming is very very important. So ये सब चीजें जो है वो आपको एनवायरमेंटल CHEMISTRY से देखने को मिल सकती हैं, राइट right? और इसी के साथ आपके पास एक और चैप्टर रह गया that is your biomolecules. तो आजकल क्या हो रहा है ना, non medical वालों को जानबूझ के बायोमोलिक्यूल्स जो है वो डाला जाता है, क्योंकि non medical वालों के लिए कहीं ना कहीं ये चैप्टर टिपिकल हो सकता है। So specially for the non medical students I prefer you कि आप बायोमोलिक्यूल्स जरूर करके जाएं।
जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा, अगर मैं नॉर्मल लेवल पर चलूँ तो आपको एक विटामिन ज़रूर करके जाने हैं, ठीक है। विटामिन्स में आपको इनके जो भी साइंटिफिक नेम्स रहते हैं, ठीक है, ये आपका हो गया जर्नल पार्ट। वैसे भी आप जब जर्नल CHEMISTRY पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी आते हैं। अब इनसे रिलेटेड जितने भी डिजीजेज हैं, लाइक थोड़ा सा ये पढ़ लेना है, उसके बाद थोड़ा सा आपको डीएनए और आरएनए के बारे में पढ़ना है, इनके स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ना है, and the most important one, उसके बाद आपको जितने भी I can say कि कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड चीज़ें हैं या फिर एमीन्स हैं आपके पास, अमीनो एसिड्स हैं, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है और आपके लिए जो टिपिकल पार्ट होता है वो यही रहता है। और मैक्सिमम टाइम जो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है वो आपके पास ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा गया है, ठीक है। और इसी के साथ कि किस किस कार्बन में आपके पास बॉन्डिंग होती है, सी वन है, सी सिक्स है, सी फोर है, सी फाइव है, इस तरीके के क्वेश्चंस 110% श्योर आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि आप जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देखोगे ना, बायोमोलिक्यूल से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपके पास आए हैं that is from this topic, ठीक है। या फिर उन्होंने कहीं ना कहीं किसी भी चीज़ की बॉन्डिंग के बारे में पूछा होगा, जैसे कि वो डीएनए और आरएनए में पूछते हैं, या पेप्टाइड बॉन्ड्स के बारे में पूछ रहे थे कि पेप्टाइड बॉन्डिंग हो रही है, या फिर वो पूछ सकते हैं कि डीएनए जैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग वहाँ पे आपको देखने को मिलती है। सो, इस तरीके से बायोमोलिक्यूल से आपका क्वेश्चन जो है वो डिजाइन हो सकता है, राइट। I hope कि आपको ये syllabus जो है वो बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ में आ गया है कि किस तरीके से आपको अपने टॉपिक्स के लिए अप्रोच करना है, राइट। अगर मैं थोड़ा सा एक बार फिर से एक्सप्लेन करूं तो देखो, इससे पहले भी मैं syllabus बहुत बार आपके साथ जो है वो डिस्कस कर चुकी हूँ, ठीक है। तो अभी क्या है कि इतना टीजीटी मैंने करवा दिया है, यूट्यूब के ऊपर भी इतनी सारी क्लासेस आपकी हो चुकी हैं, सब्जेक्ट वाइज टॉपिक वाइज इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं। आई प्रेफर यू प्लीज़ आप उन क्लासेस को एक बार देखो, वो सिर्फ आपके लिए हैं। क्लासेस क्यों हैं? क्योंकि मैंने वहाँ पे हर बार नया क्वेश्चन करवाया है, तो इस तरीके से आपके पास क्वेश्चंस भी ज़्यादा हो जाते हैं और आपको एक आइडिया हो जाता है कि हाँ इस लेवल का क्वेश्चन जो है वो यहाँ से आ सकता है। क्लियर है? So just go for those videos and apart from all these things, organic chemistry में सबसे पहले जीओसी है, ठीक है, उसके बाद नेमिंग रिएक्शंस, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डूएबल चैप्टर्स भी आपके पास कुछ रहते हैं, उनके बारे में बाद में बोलती हूँ। उसके बाद फिजिकल CHEMISTRY में केमिकल काइनेटिक्स और सॉल्यूशन पक्का करके जाना है। इनऑर्गेनिक CHEMISTRY में कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY पक्का करके जानी है। Then structure of atom and the periodic table, और कुछ डूएबल चैप्टर्स मेरे पास रहते हैं, लाइक योर सॉलिड स्टेट हो गया, पॉलीमर हो गया, एनवायरमेंटल CHEMISTRY होगी, बायोमोलिक्यूल्स हो गए, केमिकल बॉन्डिंग हो गया। तो ये चैप्टर्स वो हैं कि आप इनको कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ ऐसा है कि मुझे कुछ छोड़ के जाना है तो ठीक है, आप इक्विलिब्रियम को लेफ्ट कर सकते हैं। इसके अलावा I can say.
कि आपके पास अगर कुछ जन आपको ऑर्गेनिक CHEMISTRY में कोई प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन मैं वहाँ पे कहूँगी कि कुछ रिएक्शंस हमारे पास ना बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं तो वो तो ज़रूर करके जानी है, ठीक है। बाकी आपको लग रहा है कि नहीं चीज़ हो पाती है, you can left that part but try to cover most syllabus, जितना ज़्यादा हो सकता है कि आप उतना ज़्यादा कर लें। अगर आप कोई चैप्टर छोड़ भी रहे हैं तो उसमें से जैसे मैंने कहा था कि इक्विलिब्रियम अगर आपको छोड़ना है तो आप छोड़ सकते हो, लेकिन वहाँ पे ली चैटलियर्स प्रिंसिपल को पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बफर सॉल्यूशंस के बारे में पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, मैं ये प्रेफर करूंगी, ठीक है। कोई चैप्टर है लग रहा है नहीं होगा, कोई बात नहीं, उसमें से कुछ कुछ टॉपिक्स कर लो, राइट। लेकिन जो टॉपिक्स मैंने बताए हैं that are the most important one, जहां से क्वेश्चंस आते हैं वो आपको करने ही करने हैं। उनके न्यूमेरिकल्स को अप्रोच करो, इसके अलावा उनके क्वेश्चंस को ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करो, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे बच्चे बहुत टाइम से इसकी तैयारी कर रहे हैं और अगर आपका syllabus कंप्लीट हो चुका है then try to solve more and more questions. अगर आपके, आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे पास क्वेश्चंस नहीं है, आपके पास जो भी स्टैंडर्ड बुक है आप उसको उठाओ, एटलीस्ट हर एक चैप्टर को दो बार उसके एमसीक्यूज को ट्राई करो, आपको हर बार नई चीज़ मिलेगी। और मुझे ऐसा लगता है कि इससे ज़्यादा कोई चीज़ जो है वो आपके लिए नहीं रहेगी। इसके अलावा अभी बुक्स के ऊपर भी आपके पास एक वीडियो आने वाली है, मैं बुक्स भी आपको रेफर करूंगी, राइट। सो इस तरीके से this is the whole video about your syllabus that is for the HP TGT commission chemistry, and I hope कि आपकी चीज़ें जो हैं वो क्लैरिफाई हो गई हैं। इसके अलावा यूट्यूब के ऊपर जितनी भी क्लासेस रहती हैं या कोई भी आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है वो आपको प्रोवाइड किया जाता है Civilstap Teaching Exam Telegram channel पे, तो आपने इस चैनल को ज़रूर ज्वाइन करना है, क्योंकि अगर आपकी डेली करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्लासेस हो रही हैं या यूट्यूब पे कोई भी क्लास हो रही है like your physics, chemistry, maths, bio, सबकी पीडीएफ जो है वो आपको यहीं पे अवेलेबल रहेगी। So you must join this channel. So this is all about today's class. जाने से पहले सभी ने लाइक करके जाना है और ऐसे ही नई नई वीडियोस देखने के लिए for related with the HP TGT commission आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Clear? So thank you so much and, uh, uh, prepare well. Clear? So I hope कि डाउट्स भी आपके क्लियर हो गए होंगे that is related to your syllabus. So thank you so much.